Hello everyone, welcome back to Sscmathon. Percentage का प्रीवियस क्वेश्चन सीरीज चल रही है। कब आया था? SSC CPO 12 मार्च 2019 में पूछे गए थे। तो चलिए देख लेते हैं क्या दिया है। ए की आय बी की आय से 24% अधिक है, तो बी की आय ए से कितना प्रतिशत कम है? देखो ए से बी तक जाने में 24%, सर यहाँ से फ्रैक्शन वैल्यू निकाल सकते हो? हाँ सर निकाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा लेंदी बन जाता है। सर छः बटा पच्चीस होता है, कितना लेंदी बनेगा? देखो चौबीस प्रतिशत का वैल्यू, सर चौबीस प्रतिशत का वैल्यू क्या होता है सर? चौबीस बटा सौ होते हैं, तो चार छः के चौबीस, चार पच्चीस सौ। तो ए से बी तक जाने में छः बटा पच्चीस को इंक्रीज करना पड़ता। अब बी से ए तक आने में कितना फ्रैक्शन घटाना पड़ेगा सर? प्लस को माइनस करना है। नीचे वाला सर ऊपर वाला भगवान है मत बदलो, ठीक है, ऊपर वाला भगवान है मत बदलो सर, नीचे वाले को सर 25 और 6 को जोड़ दो, तो छः पाँच ग्यारह इकतीस, तो छः बटा इकतीस प्रतिशत का डिक्रीज करना पड़ेगा। अब छः बटा इकतीस बराबर कितना होता है sir? Six hundred upon thirty one percent is the correct answer. अब ये तरीका समझो, ऊपर वाले को मत इंक्रीज करना, नीचे वाले को क्या करना है, यहाँ पे प्लस है तो प्लस कर दो, 25 प्लस छः इकतीस, ठीक है। चलिए ये अगर आपको क्लियर हो गया तो कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा लिख दीजिएगा कि आपको क्लियर हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.